सो, चलिए गाइस, आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं आईएफआरएस वर्सेस इंड एस, यानी कि Indian accounting standard, US GAAP versus IFRS. So देखिए, आज का ये सेगमेंट आपके लिए बहुत नॉलेजेबल होने वाला है, जिससे आपको पता चले कि अगर आपको आईएफआरएस, इंड एस और यूएस गैप का नॉलेज मिलता है तो डेफिनेटली आप एक कंप्लीट अकाउंट्स एंड फाइनेंस के प्रोफेशनल बन सकते हैं और I can say you will become international accounting and financial professionals. So चलिए गाइस, वीडियो में आगे बढ़ते हैं, let's get started. So guys, IFRS और यूएस गैप अगर हम देखें तो आज बाइलिंगुअल वर्ल्ड ऑफ अकाउंटिंग, एक तरफ है यूएस गैप। यूएस गैप का फुल फॉर्म अगर हम बात करें, जनरली एक्सेप्टेड अकाउंटिंग प्रिंसिपल। देखिए, यूएस गैप के बेसिस पे यूएस कंपनीज के फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनते हैं। यूएस कंपनी अपनी जो भी अकाउंटिंग करती है वो यूएस गैप के रूल्स को फॉलो करते हुए करती है। उसके बाद अगर हम बात करें आईएफआरएस, तो IFRS basically international financial reporting standard around the world, more than 180 countries जो हैं वो आज आईएफआरएस को फॉलो कर रही है। So bilingual world of accounting होने के कारण अगर आपको यूएस गैप और आईएफआरएस दोनों का नॉलेज है तो आपके करियर में एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है। उसका लॉजिक समझिए। आज अमेरिकन कंपनीज इंडिया में काम कर रही हैं, बहुत सारी Indian companies across the world multinational companies काम कर रही हैं। तो आपको किस तरीके से आईएफआरएस के बेसिस पर अगर कोई फाइनेंशियल स्टेटमेंट बने तो उसको कैसे आप यूएस गैप में कन्वर्ट कर सकते हैं और यूएस गैप के बेसिस पे बने फाइनेंशियल स्टेटमेंट को आईएफआरएस में आप कन्वर्ट कर सकते हैं। तो बेसिकली अगर अकाउंटिंग वर्ल्ड देखें तो वो आज आईएफआरएस और यूएस गैप दो एरिया में डिवाइडेड है। अगर हम इंडियन कॉन्टेक्स्ट में बात करें तो इंडिया फॉलो करता है इंड एस, बेसिकली वो आईएफआरएस का ही अडॉप्शन है, मतलब आईएफआरएस का कन्वर्ज फॉर्म क्या है, आपका इंड एस है। सो अगर हम पहले डिफरेंस को समझें तो गवर्निंग बॉडी के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर मैं बात करूं तो देखिए यूएस गैप की जो गवर्निंग बॉडी है financial accounting standard board FASB, जो कि यूएसए में। इसी तरीके से आईएफआरएस की जो सेटिंग बॉडी है वो आपकी है IASB, international accounting standard board. तो इन दोनों बॉडीज के द्वारा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड को गवर्न किया जाता है। सो, अगर मैं बात करूं यूएस के रिस्पेक्ट में तो चाहे पब्लिक कंपनीज हो, नॉट प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन हो, किसी भी प्रकार की ऑर्गेनाइजेशन हो, प्राइवेट हो, वहां पर एफएएसबी के द्वारा स्टैब्लिश यूएस गैप के बेसिस पे फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाते हैं। और आईएएसबी जिसने कि आईएफआरएस को सेट किया है across the world international financial reporting standard के बेसिस पर अकाउंटिंग की। सो, अब हम कुछ डिफरेंसेस को डिस्कस करने जा रहे हैं।
सो देखिए, अगर मैं आईएफआरएस और यूएस गैप में सबसे बड़ा डिफरेंस देखूं तो सबसे ज्यादा डिफरेंस है कि यूएस गैप जो है वो रूल बेस्ड है। आपको पहले पॉइंट में देखने को मिल रहा होगा गैप is rule based और आईएफआरएस है प्रिंसिपल बेस्ड। तो आईएफआरएस में उतना डिटेल एक्सप्लेनेशन नहीं है, मतलब वहां पर अगर हम देखें तो प्रैक्टिकल सिनेरियो के अकॉर्डिंग हम चीजों को क्या करते हैं, अडॉप्ट कर लेते हैं। इसीलिए यहां पर बहुत ज्यादा रिपोर्टिंग फॉर्मेलिटीज बहुत ज्यादा होती है। और जहां हम बात करें यूएस गैप की तो वो कंप्लीटली रूल बेस्ड है, मतलब अगर रूल में कोई बात मेंशन है तो आपको एज it is क्या करना पड़ेगा, फॉलो करना पड़ेगा। प्रैक्टिकल डिफिकल्टीज के कारण यूएस गैप अपने आप को चेंज नहीं करता। तो ये बेसिक डिफरेंस है। अब देखिए कुछ मेंशन मैंने डिफरेंस किए हैं अकाउंटिंग प्रिंसिपल में। जैसे सेकंड पॉइंट में आप देखें, गैप है वो लीफो बेसिस को भी अलाउ करता है। लीफो मतलब जहां आप इन्वेंट्रीज में देखें बहुत सारी मेथड होती है, फीफो है, लीफो है, वेटेड एवरेज है, लेकिन आईएफआरएस ने स्ट्रिक्टली लीफो बेसिस को डिनाई किया। वहां पर आप लीफो बेसिस पर अपनी इन्वेंट्री का वैल्यूएशन नहीं कर सकते। तीसरा डिफरेंस हम देखें, रिसर्च एंड डेवलपमेंट एक्सपेंसेस जो हैं, रिसर्च हो चाहे डेवलपमेंट हो, आईएफआरएस जो है वो डेवलपमेंट को क्या मानता है, कैपिटलाइज करता है, मतलब उसको बैलेंस शीट में कैपिटलाइज करता है और ओवर the period क्या करता है, अमोर्टाइज। लेकिन वहीं अगर यूएस गैप में बात करें तो यूएस गैप रिसर्च नेचर के एक्सपेंडिचर हो चाहे डेवलपमेंट नेचर के हों, सभी को प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में चार्ज कर देता है। यहां पर कैपिटलाइजेशन का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। तो ये तीसरा सबसे बड़ा डिफरेंस। उसके बाद चौथा डिफरेंस हम देखें, GAAP uses cost model for fixed assets. सबसे बड़ा डिफरेंस आपको ये देखने को मिलेगा कि यूएस गैप कभी भी रीवैल्यूएशन मॉडल को फॉलो नहीं करता। जैसे आपने कोई लैंड एंड बिल्डिंग बाय किया, लेट से वो आपने 2020 में बाय किया, आज उसकी, उस टाइम जब आपने बाय किया था वो 20 लाख की थी, नाउ आज उसकी प्राइस 50 लाख हो गई। यूएस गैप बोलेगा हम तो कॉस्ट मॉडल फॉलो करते हैं, हम आपको रीवैल्यूएशन अलाउ नहीं करेंगे। वहीं आईएफआरएस क्या करता है कि बिल्कुल फेयर मार्केट वैल्यू को कंसीडर कर रहा है, तो वो रीवैल्यूएशन मॉडल भी अडॉप्ट करता है। तो देखिए यहाँ पे रूल बेसिस पर अगर देखें तो कॉस्ट मेथड, लेकिन आईएफआरएस प्रैक्टिकल डिफिकल्टीज को अंडरस्टैंड करता है, वो प्रिंसिपल बेसिस पे है, इसीलिए वो रीवैल्यूएशन मॉडल को एक्सेप्ट करता है। उसके बाद पांचवा डिफरेंस देखिए, in GAAP extraordinary item are segregated and are shown below net income in the income statement. तो यूएस गैप में जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम्स होती हैं, जैसे मान के चलिए अर्थक्वेक आ गया और किसी कंपनी का प्लांट एंड मशीनरी पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय हो गया, उसको मेजर लॉसेस हो गए, तो यूएस गैप में एक रिक्वायरमेंट है कि आप उसको नेट इनकम का कैलकुलेशन करने के बाद सेपरेटली क्या कर रहे हैं, सेग्रीगेटेड कर रहे हैं, segregated and shown below the net income. लेकिन आईएफआरएस देखिए, extraordinary items are not segregated and are included in the income statement. तो इनकम स्टेटमेंट में ही आईएफआरएस उसको दिखाता है, यूएस गैप उसको सेग्रीगेटेड करता है। सिक्स्थ डिफरेंस के बारे में अगर मैं बात करूं अगर मान के चलिए एक बार आपको इन्वेंट्रीज में लॉस हो गया, जैसे मान के चलिए फिफ्टी थाउजेंड की आपकी इन्वेंट्रीज थी, उसकी कीमत फोर्टी हो गई, तो दोनों मेथड ने टेन थाउजेंड का लॉस बुक कर लिया। लेकिन अगर फ्यूचर में वापस से स्टॉक का वैल्यू बढ़ जाती है, वैल्यू इंक्रीज हो जाती है, तो गैप क्या करता है, डिनाई कर देता है। GAAP does not allow inventory written down reversal, मतलब प्रीवियसली अगर आपको कोई लॉस हो गया है उसको रिवर्सल करने का कोई भी प्रोविजन यूएस गैप में नहीं है, बट आईएफआरएस इन्वेंट्री रिवर्सल को अलाउ करता है। तो बेसिकली मेजर डिफरेंसेस यही हैं कि यूएस गैप जो है वो principle basis, sorry rule based में है और आईएफआरएस जो है वो प्रिंसिपल बेसिस पे। अगर आपको दोनों का अच्छा नॉलेज है तो आपको अमेरिकन बेस्ड कंपनीज की भी अकाउंटिंग अच्छे से आ जाएगी, as well as rest of the world की अकाउंटिंग भी अच्छे से आ जाएगी। अगले सेगमेंट में अगर हम डिस्कस करें Ind AS versus IFRS and accounting standard, तो देखिए दोनों की बॉडी जो है, जैसे अभी हमने पढ़ा कि IFRS international accounting standard board के द्वारा सेट किए गए, वहीं आपके जो इंड एस हैं उसके लिए मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स जो है, एमसीए जो है, वो आईसीएआई के गाइडेंस में इंडिया में अकाउंटिंग स्टैंडर्ड को क्या करता है, सेट करता है। देखिए पहले इंडिया में केवल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फॉलो किए जाते थे, मतलब इंडियन कंपनीज क्या होती थी, अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट को इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड की बेसिस पे बनाती थी। लेकिन जैसे ही वर्ल्ड ग्लोबलाइज हुआ, सो बहुत सारी मल्टीनेशनल कंपनीज इंडिया में काम करने आने लगी। तो एज ए इन्वेस्टर आप सोचिए कि अगर rest of the world IFRS follow कर रहा है और इंडिया अगर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फॉलो करेगा, सो उनके बीच में एक यूनिफॉर्म प्रिंसिपल नहीं होते थे। तो इन्वेस्टर कई बार इंडियन कंपनीज के फाइनेंशियल स्टेटमेंट को अंडरस्टैंड नहीं कर पाता। तो ग्लोबलाइज के पॉइंट ऑफ व्यू से कि एक यूनिफॉर्म अकाउंटिंग रूल्स होने चाहिए, इसीलिए इंडिया ने भी आईएफआरएस को एज इट इज अडॉप्ट नहीं किया है। जैसे कि जैसे आईएफआरएस चल रहे थे वैसे के वैसे इंडिया ने अडॉप्ट नहीं किए, उसका कन्वर्ट फॉर्म अडॉप्ट किया। तो इसी को अगर हम बात करें तो यहाँ पर आईएफआरएस जब इंड एस में कन्वर्ट हुए, conversion of IFRS to Ind AS, तो कुछ चीजों को जो आईएफआरएस में थे उसको इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड ने क्या कर दिया, रिमूव कर दिया। इसी को हम बोल रहे हैं carve out and carve in provision. So अगर हम बात करें तो item remove from IFRS while making Ind AS, इसको हम बोल रहे हैं क्रेव आउट। और कुछ एडिशनल रिक्वायरमेंट जो as per the land of the law, economic situation के अकॉर्डिंग इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड में अडॉप्ट की गई, उसको हम बोल रहे हैं क्रेव इन। तो इस प्रकार से इंडिया ने आईएफआरएस को एज इट इज अडॉप्ट नहीं किया है, उसमें अपनी इकोनॉमिक कंडीशन को ध्यान में रखते हुए, अपने कुछ रिपोर्टिंग कंप्लायंसेस को ध्यान में रखते हुए, देखिए इंडिया का लॉ अलग है, जिससे इंडिया की सिक्योरिटी मार्केट की रिक्वायरमेंट्स अलग हो सकती है, तो इसीलिए आईएफआरएस को कन्वर्ट किया गया किसमें, इंड एएस में। मोर और लेस अगर देखा जाए तो आईएफआरएस और इंड एएस में कोई बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं है, बट हमें यह समझना पड़ेगा कि कुछ बातें हमने आईएफआरएस की अडॉप्ट कर ली और कुछ बातों को हमने आईएफआरएस की अडॉप्ट नहीं किया। अब अगर मैं आपको कुछ फाइनेंशियल स्टेटमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से बताऊं तो आप देखिए आईएफआरएस और इंड एएस थोड़ा सा डिफरेंस कैसे है कुछ फाइनेंशियल स्टेटमेंट के कंपोनेंट में। जैसे इंड एएस में हम इसको बैलेंस शीट बोलते हैं, इंटरनेशनली इसको क्या बोला जाता है, स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजीशन। ये बेसिकली आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स हैं। हम जिसको प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बोलते हैं, आईएफआरएस इसको statement of profit and loss बोलता है, या स्टेटमेंट ऑफ कॉम्प्रिहेंसिव इनकम के नाम से भी हम जानते हैं। फिर statement of changes in equity एक अलग प्रकार का फाइनेंशियल स्टेटमेंट है। कैश फ्लो स्टेटमेंट तो आप जानते ही हैं। वैसे ही इंड एएस में देखिए balance sheet, profit and loss account, cash flow statement, statement of changes in equity, notes to the financial statement and disclosure of accounting policies. तो ये सब एज पर इंड एएस क्या है आपके कंपोनेंट ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट। तो अगर मैं आपसे नटशेल में कहूं तो आज इंडिया भले ही इंड एएस को फॉलो कर रहा है, लेकिन वो आईएफआरएस का ही कन्वर्ट फॉर्म है। तो अगर आपके पास आईएफआरएस का साउंड नॉलेज होगा तो आप Indian companies as well as multinational companies में जॉब के लिए काफी अच्छे से एलिजिबल हो जाते हो। और साथ में अगर आपके पास यूएस गैप का नॉलेज हो गया, सो मैं आपसे यहां कह रहा हूं कि आप एक इंटरनेशनल अकाउंटेंट बन जाते हैं। तो एक छोटे से वीडियो में मैंने आपको केवल एक ब्रीफ में ब्रीफ में नॉलेज प्रोवाइड किया कि जिससे आप आईएफआरएस, इंड एएस और यूएस गैप को क्या कर सकें, अंडरस्टैंड कर सकें। चलिए फिर किसी वीडियो में मिलते हैं आपसे। होप सो आपको वीडियो पसंद आए। If you really like the video please like and subscribe the channel. Thank you for watching this video. Thank you very much.